14.2.6 शेत्रे दलों एवं शेत्रे आंदोलनों का उभार 1967 से 1971 के समय को शेत्रे दलों एवं शेत्रे आंदोलनों का समय कहा जाता है इस अवधी में बहुत से शेत्रे दलों ने अपनी राजनेतिक पहचान इस्थापित की तथा कई आंदोलन इसी दोरान उभरे जिन समुओं को आर्थिक नीतियों के लाब मिलने लगे थे उन्होंने संगठित होकर राजनेतिक सत्ता को प्राप्त करने के लिए इन चुनाओं से अपनी उपस्थिती दर्ज करानी शुरू की इन चुनाओं में हलाकि कॉंग्रेस को लोग सभा में 284 सीटों के साथ बहुमत प्राप्त हो गया लेकिन आजादी के बात के चुनाओं में यह कॉंग्रेस का सबसे बुरा प्रदर्शन था कॉंग्रेस को बिहार, उत्तरप्यदेश, राजस्थान, पश्चिम बंगाल, ओडिशा, तमिन नाडू और केरल राज्यों के विधान सभा चुनाओं में हार जेलनी पड़ी भारत के चुनाओी राजनेतिक इतिहास में यह सबसे बड़ा राजनेतिक बदलाओ था इन चुनाओं से यह सबस्ट हो गया कि भारत में लोक तंत्री की जड़े मजबूत हो रही हैं तथा देश बहुदली राजनेतिक व्यवस्था की ओर बढ़ रहा है तमिलनाडू तथा केरल में विपक्षी दलोंने अपेक्षाक्रित स्थाई सरकारे बनाई जिबके अन्य राज्यों में विपक्षी दलोंने आपस में गठबंधन करके सरकारे बनाई इस अवधी में देश के कई शेत्रों में छेत्रेता की भावना का उभार हुआ उदाहरण के लिए आंध्र प्रदेश में अलग तेलंगाना राजी की मांग पेश की गई 1979 में असम के जन जाती जिलों में खासी, जैन्तिया और गारो कभीलों के इलाकों को जोड़ कर एक नया राज मेघालाय बनाया गया हाला कि पंजाब का पुनरगठन 1966 में हो गया था, महराश्ट में भी शिवसेना के निर्त्रत्त में यह मांग की गई कि मुंबई किवल महराश्ट के लोगों के लिए है इसी प्रकार कश्मीर, नागलेंड, आदी राज्जियों में युवा वर्गद्वारा पुरानी मांगे उठाई जा रही थी 14.2.7 राज भाशा का सवाल और हिंदी विरोधी आंदोलन सम्विधान सभा में लंबी बहस के बाद निर्ना लिया गया कि भारत में किसी भी भाशा को राश्ट्र भाशा का दर्जा नहीं दिया जाएगा यह भी तैह हुआ कि अगले 15 साल तक अंग्रेजी हिंदी के स्थान पर राज भाशा के प्रशासन कारे रूप में प्रयोग होती रहेगी इसकी अनुसार जब 1965 में हिंदी को राज भाशा बनाया जा रहा था गैर हिंदी भाशी छेत्रों में इसका विरोध शुरू हो गया आंदोलन का सबसे बड़ा प्रभाव तमिल नाडु में देखा गया तमिल नाडु में इस निर्णै के खिलाफ राज व्यापी हिंदी विरोधी आंदोलन चलाया और इस दोरान धर्ना प्रदर्शन और हड़ताल बड़े पैमाने पर हुए ऐसे में प्रधान मंत्री ने आश्वासन दिया कि किसी भी राजी की सहमती के बिना उन पर हिंदी थोपी नहीं जाएगी ने प्रवधानों में यह व्यवस्था की गई कि राजी सरकारे अपनी राज भाषा का चुनाव खुद कर सकती है यह भाषा हिंदी अंग्रेजी या इनके अलावा कोई अन्य भाषा भी हो सकती है